Hello everyone, in this video we will discuss about the introduction to stack and queue data structure, which is your unit number 2 according to the RGPV syllabus. मतलब RGPV यदि हम स्कीम और सिलेबस को फॉलो करें या देखें तो उसके अकॉर्डिंग जो Unit-2 है वो हमारी दो टॉपिक्स को कवर करती है, दो लीनियर Data Structure को कवर करती है। एक है आपका Stack और दूसरा है queue. Both are the linear data structure. Linear data structure की डेफिनेशन, लीनियर Data Structure क्या है, Data Structure के एप्लीकेशंस क्या हैं, ये ऑलरेडी हम यूनिट 1 के वीडियोस में देख चुके हैं। नाउ Stack जो है मेरा एक लीनियर Data Structure है जो कि वर्क करता है last in first out principle पर। मतलब लास्ट इन फर्स्ट आउट मतलब वो पर्टिकुलर रिक्वेस्ट जो सबसे लास्ट में एग्जीक्यूट होगी वो सबसे पहले, सॉरी, जो सबसे पहले लास्ट में कॉल होगी वो सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट एग्जीक्यूट होगी। Stack को मैं इस तरह से ड्रॉ करूंगा जहां पर मेरे पास में जो भी एलिमेंट्स होंगे वो इंसर्ट करूं या डिलीट करूं, इंसर्शन एंड डिलीशन एक ही एंड से परफॉर्म होगा और उस पर्टिकुलर एंड का नेम हम दे रहे हैं यहाँ पे top. Top is a variable जिस एंड से इंसर्शन एंड डिलीशन दोनों परफॉर्म होंगे। ठीक है। नाउ यदि हम इसके एग्जांपल की बात करें, let us assume मेरे पास में तीन एलिमेंट्स हैं ए बी सी, तो ए, ए इंसर्ट हुआ, then B insert हुआ, then C insert हुआ, कैसे इंसर्ट हुआ, टॉप की वैल्यू कैसे इंक्रीमेंट हुई, ये हम नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कस करेंगे। This is general introductory video of the unit के इस पर्टिकुलर यूनिट में हम क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। दूसरा टाइप है हमारे पास में लीनियर Data Structure का, जिसको हमने बोला क्यू। जब हम Queue Data Structure पढ़ेंगे तो हम Queue Data Structure को दो एंड से रिप्रेजेंट करेंगे। एक एंड का नेम हम देंगे फ्रंट, दूसरे एंड का नेम हम देंगे रियर। मतलब जो भी इंसर्शन हम परफॉर्म करेंगे वो रियर एंड से परफॉर्म करेंगे, जो भी डिलीशन हम परफॉर्म करेंगे वो हम फ्रंट एंड से परफॉर्म करेंगे। नाउ यहां पे हम दो वेरिएबल्स यूज करेंगे, मतलब दो एंड को यूज करेंगे। सिमिलरली जो भी क्यू एक एग्जांपल है, लाइक आप रिजर्वेशन के काउंटर पे खड़े हैं, जो सबसे पहले आएगा उस, उसकी रिक्वेस्ट सबसे पहले एग्जीक्यूट होगी। तो ये दो इंपॉर्टेंट Data Structure है जो हम इस यूनिट में पढ़ेंगे। इन पर्टिकुलर Data Structure से क्या-क्या एप्लीकेशंस हैं, लाइक Stack का एप्लीकेशन Recursion है, Stack का application infix to prefix conversion है, इनफिक्स टू पोस्टफिक्स कन्वर्जन है, और बहुत सारे Stack के एप्लीकेशंस हैं। क्यू के एप्लीकेशंस में आपका हम प्रायोरिटी शेड्यूलिंग में इसको यूज करते हैं, सीपीयू शेड्यूलिंग में यूज करते हैं, मींस ऑपरेटिंग सिस्टम में इसको यूज करते हैं, टास्क को असाइन करने में जो पर्टिकुलर रिक्वेस्ट सबसे पहले एग्जीक्यूट हो रही है उसमें हम इसको यूज करते हैं, और भी Data Structures में हम इसको यूज करते हैं। तो हम ये सारे एप्लीकेशंस भी इस पर्टिकुलर यूनिट में डिस्कस करेंगे। तो ये दो यूनिट जो हैं वो Stack क्या है, Stack के एप्लीकेशंस क्या है, stacks की algorithms क्या है, क्या टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लग रही है, क्यू के क्या एप्लीकेशंस हैं, क्यू की क्या algorithms हैं, क्यू के क्या एप्लीकेशंस हैं, ये सारे क्यू के कितने टाइप्स हैं, ये सारी चीजें हम इस पर्टिकुलर यूनिट में डिस्कस करेंगे। तो please watch our upcoming videos based on a stack and queue data structure. Thank you so much.